एक दिसंबर से आ रहा था सोनी पल नए सीरियल्स के साथ DD Free Dish पर, यहाँ तक कि प्रोमो भी रिलीज़ हो चुका था, लेकिन अब इन सीरियल्स का क्या हुआ? जी हाँ दोस्तों, यही डिस्कशन करने वाले हैं आज की इस वीडियो में, और ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी खास रहने वाली है जिनको हमारी बात पे यकीन नहीं है, यानी जिन लोगों को लग रहा है कि पिछले कुछ दिनों में जो भी अपडेट DD Free Dish के कैटेगरी में बताई जा रही थी सोनी पल और कलर्स रिश्ते के लौटने के संबंध में, वो फेक न्यूज़ थी। तो वो लोग भी यार वीडियो में आखिर तक बंद रहना, इस बार भी सही खबर देंगे, सटीक खबर देंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू कर लेते हैं। हाँ तो स्वागत है आप लोग का आपके अपने यूट्यूब चैनल DTH Talks में, मैं आपका अपना दोस्त हर्ष। गाइस, जैसे कि आपको पता है, जब हमारे बीच DD Free Dish के 63 ई ऑक्शन में सोनी पल और कलर्स रिश्ते का नाम सामने आया, तो शुरुआत में तो दोस्तों सभी लोग काफ़ी खुश हुए, लेकिन दोस्तों धीरे धीरे समय बीतता गया और एक्साइटमेंट लेवल बढ़ती गई। और इनमें से गाइस एक लोगों की ऐसी कैटेगरी थी जिनका ये मानना था कि ये खबर तो गलत होगी, लेकिन गाइस जब खुद प्रसार भारती ने DD Free Dish का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर इन चैनल्स के गाइस एलसीए नंबर को जारी किया, तब करीब 90% लोगों को भरोसा हो गया कि ये चैनल्स आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आज आपको जैसे कि पता है 9 दिसंबर की डेट जा चुकी है और इन चैनल्स को अब तक ऐड नहीं किया गया है। अगर आप प्रसार भारती और DD Free Dish से कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, इन चैनल्स के बारे में कुछ पूछना चाहेंगे, तो उनका एक ही जवाब आएगा कि फ़िलहाल कोई टेक्निकल इशू चल रहा है, इसलिए कुछ चैनल्स को अपडेट नहीं किया जा रहा। आने वाले कुछ दिनों में कुछ नए चैनल्स को अपडेट किया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, पहले तो ये जवाब उन लोगों के लिए जिनको लग रहा था कि ये खबर हमारी गलत थी। तो अगर आप लोगों को गाइस पता होगा तो इसी बीच सोनी पल ने, जी हाँ दोस्तों, सोनी पल ने ऑफिशियल रूप से अपने टीवी चैनल पर एक प्रोमो को रिलीज़ किया था, जहां पर काफ़ी सारे नए शोज़ के नाम को अनाउंस किया गया था कि 1 दिसंबर से सोनी पल में महाबदलाव होगा और इन शोज़ को स्टार्ट किया जाएगा। तो गाइस आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि अचानक सोनी पल ऐसे ही कोई प्रोमो रिलीज़ नहीं करता। ये प्रोमो तभी रिलीज़ हुआ था जब सोनी पल ने DD Free Dish के 63 ई ऑक्शन में अपना स्लॉट जीत लिया था। उसके बाद इस प्रोमो को रिलीज़ किया गया था। बस इसमें एक बात को स्पष्ट नहीं किया गया था, जो कि था अब से DD Free Dish पर भी उपलब्ध वाली लाइन। यानी कि इससे पहले जब भी सोनी पल DD Free Dish पर वापस आता था और वो अपना कोई प्रोमो रिलीज़ करता था तो उसमें ये टैगलाइन रहती थी। इस बार गाइस ऐसा इसलिए नहीं किया गया क्योंकि इन चैनल्स ने जब ई ऑक्शन में अपना स्लॉट वॉन कर लिया तो ये दोनों ब्रॉडकास्टर्स मिलकर ये चर्चा करने लगे कि इनको जो स्लॉट्स के नंबर दिए गए हैं वो काफ़ी एंड के हैं। तो इसी वजह से सोनी पल ने DD Free Dish का नाम यहाँ पर मेंशन नहीं किया, क्योंकि उसको डाउट था कि हो सकता है कि हमें स्लॉट से संबंधित थोड़ी बहुत प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, इसलिए इस प्रोमो में DD Free Dish का नाम नहीं था। लेकिन यह प्रोमो पूर्ण रूप से DD Free Dish ग्राहकों के लिए ही था, क्योंकि जब भी DD Free Dish पर इन चारों चैनल्स में से किसी भी चैनल्स की वापसी होती है वो अपने कंटेंट को पूरे तरीके से बदल लेता है। तो ये तो वो प्रूफ था जिससे ये साबित हो जाता था कि ये चैनल्स इस ई ऑक्शन में जीते थे, क्योंकि सोनी पल ने ये प्रोमो भी रिलीज़ कर दिया था। आज के मेन मुद्दे की बात करें वो ये है कि आखिर इन शोज़ का किया क्या गया, क्योंकि जैसे कि आपको मैं बता चुका हूँ अब तक इन चैनल्स को ऐड नहीं किया गया है। तो देखिए दोस्तों, जितने भी शोज़ के नाम रिलीज़ किए थे सोनी पल ने, इनमें से एक शो को भी उन्होंने अपने टीवी चैनल पर अब तक नहीं उतारा है। गाइस देखिए, आप ये बात खुद अनुमान लगा सकते हैं कि इतना बड़ा नेटवर्क अगर अपने टीवी चैनल पर इस बात का प्रोमो रिलीज़ कर रहा है कि वो नए शोज़ को स्टार्ट करेगा इस दिन से, तो उसे कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से उन शोज़ को स्टार्ट करना पड़ा। तो गाइस इसी मजबूरी के कारण सोनी पल ने कुछ ही दिन बाद यानी कि तीन या फिर चार दिसंबर के दिन इन शोज़ को अपने यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ किया गया। लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि जो प्रोमो निकाला गया वो यूट्यूब पर लॉन्च करने के लिए निकाला गया है। उदाहरण के रूप में आप गोल्डमैन्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं। गोल्डमैन्स टेलीफिल्म के टीवी चैनल पर कभी भी कोई नई मूवी आने वाली होती है तो उसका प्रोमो वो अपने यूट्यूब चैनल पर भी दिखाते हैं और अपने टीवी चैनल पर भी दिखाते हैं। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि गोल्डमैन्स अपने यूट्यूब चैनल पर भी कुछ नई मूवीज़ को टेलीकास्ट करती है तो उसका प्रोमो वो अपने टीवी चैनल पर नहीं दिखाती। ठीक उसी प्रकार से जो ये प्रोमो रिलीज़ किया गया था सोनी पल द्वारा, ये भी उन्होंने अपने टीवी चैनल के लिए ही किया था, परंतु स्लॉट्स की कुछ दिक्कतों के कारण वो नहीं आए। आशा करता हूँ आप समझ चुके होंगे कि इन शोज़ को अब तक सोनी पल पर स्टार्ट नहीं किया गया है, यहाँ तक कि यूट्यूब पर भी इनके सिर्फ पहले एपिसोड को आउट किया गया है। तो जैसे ही सोनी पल की वापसी DD Free Dish पर होगी तभी इन शोज़ को शुरू किया जाएगा। ये शोज़ तभी स्टार्ट होंगे जब DD Free Dish की ऑडियंस सोनी पल से जुड़ जाएगी। फिलहाल यही अपडेट आई थी इस वीडियो में, इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।